मित्रों, 7 सितंबर 2020 को हमने नगद पुरस्कार प्रतियोगिता में प्रश्न पूछा था कि हिंदू धर्म की कथाएँ चैनल के किस वीडियो में यह बताया गया था कि हिरण्यगर्भ कल्प में धरती पीले रंग की थी, इसलिए इसे हिरण्यगर्भ कहते हैं। इस काल में धरती पर स्वर्ण के भंडार बिखरे पड़े थे तथा हिरण्यवर्णा लक्ष्मी, हिरण्यानी रेंडी अर्थात अरंडी, पीले वृक्ष एवं वनस्पति तथा हिरण आदि पशु अधिक थे। इस प्रश्न का सबसे पहले सही उत्तर ओल्ड फरीदाबाद हरियाणा के श्री चिराग गोयल ने दिया है तथा इस बार की प्रतियोगिता में ग्यारह सौ रुपये का पुरस्कार एवं प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। उन्हें हमारी ओर से बधाई। प्रश्न पूछे जाने के केवल 10 मिनट के भीतर उत्तर दिया जाना एक अचंभित करने वाली बात है। हम जानना चाहेंगे कि श्री चिराग गोयल इतनी शीघ्रता से इस वीडियो तक कैसे पहुँच गए। कृपया वे दर्शकों को यह भी बताएँ कि वे क्या करते हैं तथा उनकी आयु कितनी है। श्री चिराग गोयल को ग्यारह सौ रुपये का पुरस्कार तथा प्रमाण पत्र भेजे जा रहे हैं। हमारा अगला प्रश्न glimpse of Indian history channel की किसी वीडियो में दी गई जानकारी के संबंध में होगा। इस बार हम एक क्लू भी दे रहे हैं ताकि दर्शक इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए पहले से ही तैयारी कर सकें। यह क्लू है 19वीं सदी का मराठा सरदार दौलत राव सिंधिया। इस बार का प्रश्न इस मराठा सरदार पर केंद्रित होगा। हमने पिछली कड़ी में चर्चा की थी कि तराइन के दूसरे युद्ध में Muhammad Gauri ने छल बल से Prithviraj Chouhan की सेना को मार दिया तथा सम्राट Prithviraj Chouhan को जीवित ही पकड़ लिया। Prithviraj Chouhan के अंत के संबंध में अलग अलग विवरण मिलते हैं। पृथ्वीराज रासो में पृथ्वीराज का अंत गजनी में दिखाया गया है। इस विवरण के अनुसार पृथ्वीराज को पकड़कर गजनी ले जाया गया, जहाँ उसकी आँखें फोड़ दी गईं।
इस ग्रंथ का रचयिता चंद बरदाई सम्राट पृथ्वीराज का बाल सखा था। वह भी सम्राट के साथ गजनी गया। पृथ्वीराज रासो कहता है कि चंद बरदाई ने पृथ्वीराज की मृत्यु निश्चित जानकर शत्रु के विनाश का कार्यक्रम बनाया तथा Muhammad Gauri से आग्रह किया कि आंखें फूट जाने पर भी राजा पृथ्वीराज शब्दबेधी बाण मार सकता है। इस मनोरंजक दृश्य को देखने के लिए Muhammad Gauri ने एक विशाल दरबार का आयोजन किया। उसने एक ऊंचे मंच पर बैठकर एक घंटा बजाया तथा पृथ्वीराज को लक्ष्य वेधने का संकेत दिया। उसी समय कवि चंद बरदाई ने यह दोहा पढ़ा। चार बांस चौबीस गज, अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है, मत चूके चौहान। इससे सम्राट पृथ्वीराज को गौरी की वास्तविक स्थिति का अनुमान हो गया और सम्राट ने जो तीर छोड़ा वह Muhammad Gauri के कंठ में जाकर लगा तथा उसके प्राण पखेरु उड़ गए। शत्रु सैनिकों के हाथों में पड़कर अपमानजनक मृत्यु से बचने के लिए कवि चंद बरदाई ने अपने मित्र राजा पृथ्वीराज के पेट में अपनी कटार भोंक दी तथा स्वयं भी अपने पेट में कटार भोंक कर राजा के साथ ही मृत्यु को प्राप्त हुआ। उस समय सम्राट Prithviraj Chouhan की आयु मात्र 26 वर्ष थी। आधुनिक शोधों से स्पष्ट हो चुका है कि पृथ्वीराज रासो में इतना अधिक क्षेपक जोड़ दिया गया है कि इसके मूल तथ्य ही बदल दिए गए हैं। हम्मीर महाकाव्य नामक ग्रंथ में सम्राट पृथ्वीराज को कैद किए जाने और अंत में उसे मरवा दिए जाने का उल्लेख है। विरुद्ध विधि विध्वंस नामक एक ग्रंथ में पृथ्वीराज का युद्ध स्थल में काम आना लिखा है। पृथ्वीराज प्रबंध का लेखक लिखता है कि विजयी शत्रु पृथ्वीराज को Ajmer ले आए और वहां उसे एक महल के बंदी के रूप में रखा गया। इसी महल के सामने Muhammad Gauri अपना दरबार लगाता था, जिसे देखकर पृथ्वीराज को बड़ा दुख होता था। एक दिन राजा पृथ्वीराज ने अपने मंत्री प्रताप सिंह से धनुष बाण लाने को कहा ताकि वह Muhammad Gauri का अंत कर दे। प्रताप सिंह Prithviraj Chouhan का अत्यंत विश्वसनीय मंत्री था, किंतु आरंभ से लेकर अंत तक यही प्रताप सिंह पृथ्वीराज के सर्वनाश का प्रमुख कारण बना।
पृथ्वीराज की माता के शासनकाल में कदम्बवास अथवा कैमास राज्य का प्रधानमंत्री था, किंतु प्रताप सिंह ने षड्यंत्र रचकर कदम्बवास को सम्राट की दृष्टि से गिरा दिया तथा पृथ्वीराज ने कदम्बवास की हत्या करवा दी। तब से प्रताप सिंह ही राज्य का समस्त कार्य देखता था। किंतु जब Muhammad Gauri तराइन के दूसरे युद्ध के लिए आया तो प्रताप सिंह सम्राट पृथ्वीराज को धोखा देकर भीतर ही भीतर Muhammad Gauri से मिल गया था। पृथ्वीराज प्रताप सिंह पर इतना अधिक विश्वास करता था कि वह अंत तक इस बात को नहीं जान सका। जब सम्राट ने प्रताप सिंह को धनुष बाण लाने के लिए कहा तो प्रताप सिंह ने उसकी सूचना Muhammad Gauri को दे दी। Muhammad Gauri ने पृथ्वीराज की परीक्षा लेने के लिए गौरी की एक प्रतिमा बनाकर एक स्थान पर रखवाई, जिसे पृथ्वीराज ने अपने बाण से तोड़ दिया। यह देखकर Muhammad Gauri ने पृथ्वीराज को गड्ढे में फिंकवा दिया, जहाँ पत्थरों की चोटों से उसका अंत कर दिया गया। दो समसामयिक लेखकों, यूफी तथा हसन निजामी ने पृथ्वीराज को कैद किया जाना तो लिखा है, किंतु निजामी यह भी लिखता है कि जब बंदी पृथ्वीराज, जो इस्लाम का शत्रु था, सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र करता हुआ पाया गया तो उसकी हत्या कर दी गई। मिनहाज उस सिराज पृथ्वीराज के भागने पर पकड़े जाना और फिर मरवाए जाना लिखता है। फरिश्ता भी इसी कथन का अनुमोदन करता है। सोलहवीं शताब्दी का लेखक अबुल फजल लिखता है कि पृथ्वीराज को सुल्तान पकड़कर गजनी ले गया, जहाँ पृथ्वीराज की मृत्यु हो गई। पृथ्वीराज की मृत्यु के 400 साल बाद लिखी गई इस बात का कोई महत्व नहीं है। Ajmer से पृथ्वीराज का एक सिक्का मिला है, जिसके दूसरी तरफ़ Muhammad Gauri का नाम भी अंकित है। यह सिक्का इस बात का द्योतक है कि पृथ्वीराज को युद्ध के मैदान से ही जीवित पकड़कर Ajmer लाया गया तथा Muhammad Gauri ने उसके कुछ सिक्कों को जब्त करके उनके पीछे अपना नाम अंकित करवाया। इससे यह सिद्ध होता है कि पृथ्वीराज को युद्ध के मैदान में नहीं मारा गया था, न ही उसे गजनी ले जाया गया था। उसे तराइन के मैदान से Ajmer लाया गया था और Ajmer में ही सम्राट की हत्या की गई थी।
बहुत से लोगों ने सम्राट पृथ्वीराज के इतिहास को रहस्यमय एवं रोमांचक बनाने के लिए पृथ्वीराज के अंत के संबंध में कई तरह के किस्से गढ़ लिए हैं, किंतु इतिहास की सच्चाइयां रहस्य रोमांच की दुनिया से अलग, बहुत भयानक एवं बदसूरत होती हैं। सम्राट पृथ्वीराज का अंत भी वैसा ही भयानक और बदसूरत था। भारतीय राजा किसी दूसरे राजा को पकड़ लेने पर जिस गरिमा और उदारता का परिचय देते थे, Muhammad Gauri की तरफ से वैसा कुछ नहीं किया गया था। उसने सम्राट Prithviraj Chouhan को क्रूर मौत के हवाले किया। Muhammad Gauri को यह भी स्मरण नहीं रहा कि इसी पृथ्वीराज ने Muhammad Gauri तथा काजी शिराज से केवल कर लेकर उन्हें जीवित ही छोड़ दिया था। पृथ्वीराज को मारने के बाद शहाबुद्दीन गौरी ने Prithviraj Chouhan के अवयस्क पुत्र गोविंद राज से विपुल कर राशि लेकर उसे Ajmer की गद्दी पर बैठाया। इसके बाद शहाबुद्दीन गौरी कुछ समय तक Ajmer में रहकर दिल्ली चला गया, जो इस समय Muhammad Gauri के सेनापतियों के अधीन थी। Muhammad Gauri ने अपने जेर खरीद गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत में अपने द्वारा विजित क्षेत्रों का गवर्नर नियुक्त किया। कुछ दिन दिल्ली में निवास करने के बाद Muhammad Gauri फिर से गजनी चला गया। अगली कड़ी में देखिए, राजा जयचंद के हाथी ने Muhammad Gauri को प्रणाम नहीं किया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।